नमस्कार प्रिमित्रों स्वागत है आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल ग्यान सिंदू में आज आप लोग इस वीडियो के माध्यम से छेत्रपाल बली का मंत्र जानेंगे मैं आपको यहां पर बताना चाहूंगा किसी अनुष्ठान में किसी जीव की बली नहीं लेनी चाहिए यहां पर बली का मतलब यह नहीं है कि यहां पर किसी जीव की बली ली जाती अपिदू आप लोगों ने देखा होगा कि जब कोई अनुष्ठान संपन्द हो जाता है तो छेत्रपाल की बली के लिए किसी नारियल को फोड़ा जाता है या कोई फल जैसे कद्दू है कुमधा होता है उसको फोड़ना चाहिए फोड़ते भी हैं ब्राहन लोग प्रडित लोग तो यही करवाना चाहिए किसी जीव की हत्या नहीं करवानी चाहिए तो वही मंत्र मैं आपको आज बताने जा रहा हूँ छेत्रपाल बली का मंत्र परंतू अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वेल आइकन को प्रेस वस्य करिएगा क्योंकि जब भी मैं कोई वीडियो अप्लोड करूँगा तो नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी तो चलिए जानते हैं छेत्रपाल बली का मंत्र हरिक ओम्मा हिंकारा यस्वाहा हिंकृता यस्वाहा क्रंधा तेस्वाहा वकरंधा यस्वाहा प्रोथा तेस्वाहा प्रपोथा यस्वाहा गंधा यस्वाहा घ्राता यस्वाहा निविष्टा यस्वाहो पविष्टा यस्वाहा संधीता यस्वाहा बल्गाते स्वाहा सीना यस्वाहा सयाना यस्वाहा स्वापाते स्वाहा जाग्राते स्वाहा कूजते स्वाहा प्रबुधा यस्वाहा विजरिम्भामाना यस्वाहा विजरिता यस्वाहा सग्गुंहाना यस्वाहो पस्थिता यस्वाहा याना यस्वाहा प्राना यस्वाहा तो यह रहा छेत रपाल वली का मंत्र अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा नमस्कार पुनह मिलता हूँ आप लोगों से अगले वीडियो में